दोस्तों नमस्कार आज का सब्जेक्ट है मेजर्मेंट्स एंड मेटरोलोजी जिसके अंदर आज हम लोग समझेगे टू कोईल सेल्प इंड़क्टेंस ट्रांसड्यूसर इससे पहले में ट्रांसड्यूसर का इंट्रोडक्शन क्लासिफिकेशन एंड पीजो इलेक्ट्रिक ट इसको पूरा देखें जो यहाँ पर मैं समझागगा उसको भी आपको ध्यान से सुनना है और समाईना है चलते सब्से पहले यहाँ पर टॉपिक लिखा हुआ इसको थोड़ा सा समाई लेक्ते हैं सब्से पहले यहाँ पर लेका टू कोईल मतलब हमारा जो ट्रांसड्यूसर मैंने लिगा है इस तरह कीौिल होती है कि या पर लिखा voilà को दिखाने के लिए थेցरी यसला में जो डाइग्ञा में समझाऊं hey कोरी अब और वहाँ पर में बता भी दूँगा कि इस डाइग्राम को थेओर एक्जाम में बनाना है। अभी सिर्फ आपने देख लिया हुआ है कोईल कैसी होती है। जो यहाँ आपने लिखा ट्रांसड्यूसर इसका फंक्षन आप लोग समझते होंगे यदि आपने हमारा वीडियो इंट्रोडक्शन का देख लिया हुआ। और नहीं समझा तो थोड़ा समय बता देता हूँ। ट्रांसड्यूसर का फंक्षन होता है इनर्जी के एक फ़र्म को किसी दूसरे फ़र्म में कनवर्ट करना है। यह क्या होती है कि डिवाइस होती है और जो क्या करते हैं इनर्जी के एक फ़र्म को दूसरे फ़र्म में कनवर्ट करना है। तो यह जो different types के transducer होते हैं उसमें से एक आज हम लोग समझेंगे self inductance transducer इसको जो define किया गया है इसकी जो working होती है किस principle पर आधारत होती है उसके आधारत पर इसको define किया है जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है समझ सकते हैं कि जो हम एक ऐसा transducer जिसका जो transaction principle है वह एक किस पर आधारत होता है electromagnetic induction पर आधारत होता है क्या होता है electromagnetic induction पर आधारत होता है जिसका मतलब है कि जो electromagnetic field है उसके कारण जो voltage उत्पन होता है यह is उसी प्रिंसपल म करण बेश्ट होता है अब इसका जो उप्योग किया आता हुआ है जैसे horse में पर वगया pressure परवरतन हो गया displacement पर वगया welus streaming पर वावरतन हो गया 24 कि उनकी measurement क desarroll कि लिए इसका इत्योग किया जाता है तो 좋아요 आप ऐसे definitionνε कर तो बहुत आसानी होगी, आपूं बनाना हो इसको explored उसके अंदर कितनी ओप्योप्या हैं पर बनिए। दूसरी ब्रेसम्राइब यह इसका लीजर्ण करने के लिए इस का रिजर्ण कौन पोल्ला य cutting यहां पर और फिएग लॉन का६ल्टेज्अ फियोगी यह क्यों था है!!! इसका का अपयोग का रिख हो के लिए यह लिए यह पीक्तर at ग्रणरेट होता हूं पर जो एलेक्ट्रिक Effect क्रिंक इंडिूस होता है वो ने आर्मी कॉसा ह defenders करление करने तेंच सब्सक्राइब करने के अasion इसके movement की उपर जो दोनों की अंदर जो यहां पर voltage प्रोडूस होगा जो difference होगा दोनों के voltage में वह है इसके movement की उपर ही depend करता आर्मेचर की आर्मेचर मुमेंट के आधर पर डेपेंड करता और आर्मेचर मुमेंट के आधर पर यहां पर हमारा voltage प्रोडूस होगा इसके अंदर यहां पर जो हमारा और भूर के अदर फ्रिल से हो गातीय का और 25 का मु juste को टा इढेंट करते हैं युसके मुऊमेंच पर बी क्या सुसाइब ये हमारा बेस्ट होता है हमारा magnetic electromagnetic field होती है उससे पर dependent करता है जो मैंने इससे उपर बता चेका हूँ तो इसमेnd electric field जन्रेट होती उसके बाद इसमें क्या सिंडर होती है current जन्रेट होता है अब क्या होता इसमें जो इसका आर्मिचर movement होगा तो armature movement होता है तो इसमें जैसा मैं बना जो संट तो क्या होगा सबसक्तुल क्या उसर पढ़ा, सबसपहले वाल्टेज करने वाल्टेज जटोल सबसके 62 पढ़ा, हैले निजया, सीद्र के समय वाल्टेश आहीं करूंप इसमें इन रचेट करने च सेंद्र करें खार गपर है, यह přी थे और अल्दर push कैसे करें!! इस तरह यह क्या होती है हमारी टू-क्वाइल सेल्प इंड़क्टेंस ट्रांस्ट्यूसर था इसकी अगर आपको लिखना है प्रॉलम आती है तो हमारी आप जरूर देखें और डाउनलोड करना नहीं आ रहा है तो यदि आप वीडियो देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे गई है उससे लिंक के थुरू आप वीडियो देखें उस वीडियो को देखने के पाला आपको पता चल जागा है अप्टिकेसं क कर सकते हैं तो मैं बता रहता हूँ आपको कई लोगो डाउट रहते हैं बहुत सारे कुश्चन रहते हैं मानने में वहाँ कुश्चन सारे आप पूछ सकते हैं हमसे यहां पर आप कॉंट्रक्ट रह सकते हैं तो इस क्या होगा है आपकी डाउट खतम हो जाएंगे बहुत सा अप्लोट करता रहता हूं कि जब आप उसको सब्सक्रिप्शन ले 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 थे तो हमारी फर्द बनता है उसका पूरा से लेवस्क्राइब अप्लोट के वारे पूछा या था तो आप फूर के जगाए एक कोई वारा डाइगरम बहुत सारी मिल जाएं उस एक कोई के दुरूज को भी समझा सकते तो उम्मीद है आप मेरी बात समझ गया हूंगे थेंक्यू फ्रेंट्स